बुरा वक्त भी हमें कुछ नया सीखा जाता है, कुछ नया नहीं तो हमें अपने और पराये की
पहचान करा ही जाता है। कुसंगति वाले इंसान से दूर ही रहना चाहिए,
क्योंकि आप भले कितने ही समझदार हो, चालाक क्यों ना हो, कभी ना कभी आप उसकी वजह से मुश्किल में जरूर पड़ेंगे। मेरी कमियों को, मेरी खामियों को मुझसे कहे, किसी और से नहीं, क्योंकि अगर कमी मेरे अंदर है तो बदलना मुझे है, न कि उन्हें।
मन पर नियंत्रण रखना सीखे, क्योंकि अनियंत्रित मन ही आपके और आपकी सफलता के बीच का कांटा है। अगर तुम में अकेले चलने का हौसला है
तो खुद पर यकीन रखो और अपने रास्ते चलते रहो। भले ही आज तुम्हारे पीछे कोई ना हो, पर एक दिन तुम्हें सुनने के लिए हजारों लाखों की भीड़ होगी और तुम सबका नेतृत्व कर रहे होगे। यदि आपको जिंदगी में सफल होना है तो आपको मेहनत तो करनी होगी, और यदि आपको अपनी जिंदगी में ज्यादा सफल होना है तो आपको बहुत
ज्यादा मेहनत करने की जरूरत होगी। अगर आप मेहनत को अपनी आदत बना लेते हैं
तो जीवन में आपको सफल होने से कोई रोक नहीं सकता। हमें कोहरा भी एक बहुत बड़ी बात सिखाती है कि जब जिंदगी के रास्ते साफ न दिखाई दे तो हमें बस चलते रहना चाहिए, रास्ते अपने आप बनते जाएंगे। अगर आपको लगता है कि आप सही हैं तो किसी की भी न सुने। लोग तो हर काम के लिए आपको कहेंगे कि आप यह नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वो यह काम नहीं कर सकते, पर यह तो जरूरी नहीं कि आप भी वो न कर पाए। आप किसी काम में कितने समर्थ हैं यह आपको कोई और नहीं बता सकता, क्योंकि स्वयं को जितना अच्छा आप जानते हो कोई और जान ही नहीं सकता। सपने वो नहीं जिन्हें हम रात में सोने के बाद देखते हैं, पर सपने तो वो हैं जिन्हें हम दिन में अपनी खुली आंखों से देखते हैं। बड़ा इंसान वो नहीं जो औरों पर अपना रोब दिखाए, पर बड़ा इंसान वो है जो औरों को छोटा महसूस ही ना होने दे। आपकी खुशी आपकी संतुष्टता पर निर्भर करती है। अगर आप कम संसाधन में भी संतुष्ट है तो आप खुश है, वरना आप जीवन में तमाम दौलत हासिल कर ले, अगर आप संतुष्ट नहीं है तो आप खुश कभी भी नहीं हो सकते। दर्द और खुशी दोनों ही बहुत अच्छे शिक्षक हैं, क्योंकि ये दोनों ही अपनी अपनी परिस्थितियों में हमें बहुत कुछ सीखा जाते हैं। भले आप अच्छाई और सच्चाई को पूरी दुनिया में तलाश ले, यदि यह आपके दिल में नहीं तो यह कहीं और नहीं मिलेगा।
एक अच्छा दोस्त आपके बुरे वक्त के साथ साथ आपको भी अच्छा बना देता है।
कोई इंसान धन या पैसे की कमी की वजह से गरीब नहीं होता। इंसान गरीब अपनी सोच की वजह से होता है।
दूसरों को समझना समझदारी है, लेकिन खुद को समझना ईमानदारी है। दूसरों को नियंत्रित करना बल,
लेकिन खुद को नियंत्रित करना आत्मबल है। असफलताओं से मत डरिए। असफल होना अपराध नहीं है, लक्ष्यों का छोटा होना अपराध है। महान प्रयासों से असफल होना भी आपको यश देता है।
ताकत शारीरिक शक्ति से नहीं आती, यह तो अदम्य इच्छा शक्ति से आती है। परिस्थितियां जितना ज्यादा आपको तोड़ती है, कहीं ज्यादा उससे आपको मजबूत बनाती है।
मनुष्य की सच्चाई उस लौ समान होती है जिसे छिपा तो सकते हैं लेकिन बुझा नहीं सकते। जब जल गंदा हो तो उसे हिलाते नहीं बल्कि शांत छोड़ देते हैं, जिससे गंदगी अपने आप नीचे बैठ जाती है। उसी प्रकार जीवन में परेशानी आने पर बेचैन होने के बजाय शांत होकर सोचे, हल जरूर निकलेगा। जो आपकी बुराई करते हैं उन्हें करने दो, क्योंकि लोग बुराई उसी की करते हैं जिसमें कुछ बात होती है। किसी भी व्यक्ति को जाने बिना दूसरों के बातें सुनकर कोई धारणा बना लेना एक मूर्खतापूर्ण कार्य है।